So OnePlus Nord को लॉन्च करने के बाद अभी एक सस्ते बजट मोबाइल पे वर्क कर रहा है और वो कौन सा बजट मोबाइल है आज उसके बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि हमारे पास कुछ कंफर्म leaks आई हैं तो आज उनके बारे में डिस्कस करते हैं एंड बात करते हैं। सो स्टे ट्यून्ड। हाँ, मेरा नाम है श्याम और आप देख रहे हैं tech cypher. So guys, OnePlus ने nord लॉन्च करने के बाद अपना जो मिड रेंज सेगमेंट थी उसको आ, फिल कर लिया था, लेकिन वो बजट रेंज में अभी एक सस्ता फ़ोन लेके आने वाला है, यस ट्वेंटी थाउजेंड रेंज में, जिसका कोड नेम है बिली। तो ये बिली अभी कंपनी ने क्या नाम रखा है हमें नहीं पता, लेकिन इसका जो ऑफिशियल नेम शायद OnePlus Nord Z या लाइट होने वाला है। तो ये क्या फ़ोन होने वाला है और इसके स्पेसिफिकेशंस क्या हैं और कंफर्म leaks क्या हैं, तो आज बात करते हैं। पहले बात करते हैं प्रोसेसर के साथ। तो इसका जो प्रोसेसर होने वाला है होने वाला है snapdragon 690, यस ये 5G processor होने वाला है और ये X51 modem के साथ लॉन्च होगा। ये मॉडेम अपने 6 गीगाहर्ट्ज़ बैंडविड्थ पे वर्क करती है, सो it means ये ग्लोबली भी लॉन्च होगा। एंड अगर GPU की बात करें तो GPU होने वाला है इसका एड्रेनो का 619L, yes 619L। Company claim कर रही है कि 60% ज़्यादा फास्टर होने वाला है प्रीवियस जनरेशन से। जो अभी देखते हैं तो pubg वालों के तो मज़े होने वाले हैं एटलीस्ट बजट रेंज में और 5G के साथ। सो, अगर रैम की बात करें तो रैम जो कंफर्म्ड है इसकी सिक्स जी बी होने वाली है, लेकिन अगर इसका दो वेरिएंट आते हैं तो शायद ये एट जी बी की भी हो सकती है, लेकिन जो कंफर्म leaks हैं वो रैम सिक्स जी बी की होगी एंड जो स्टोरेज होगी वो होगी sixty four G B and one twenty eight G B. बाकी अभी ये फुली कंफर्म्ड है, लेकिन सिक्स जी बी रैम तो कंफर्म्ड है। एंड अगर स्टोरेज स्पीड की बात करें तो U F S two point one हो सकती है, three point one, three point zero, क्योंकि इन्होंने अभी जो रिसेंट लॉन्च nord हुआ उसी उसमें भी नहीं दी है, तो ये कंफर्म्ड है कि इसमें 2.1 ही होगी। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं एंड आपने इसको Subscribe नहीं किया तो एक प्लीज़ चैनल को Subscribe करें and press the bell icon and video को पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल नया है सपोर्ट कीजिए। एंड चलिए सो डिस्प्ले की बात करते हैं, डिस्प्ले इसका फुल एच डी प्लस होने वाला है। अभी सुपर एमोलेड होगा या I P S L C D screen होगी तो हमें नहीं पता इस चीज़ का, आ, क्योंकि ये कंफर्म नहीं है, but OnePlus AMOLED display के लिए जाना जाता है। तो देखते हैं OnePlus इसमें क्या करता है बजट रेंज में। ये जो प्रोसेसर है, जो ये 690 प्रोसेसर है, ये 120 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। एटलीस्ट OnePlus 90 हर्ट्ज़ का जो रिफ्रेश रेट है उसको सेट रखेगा इस रेंज में। बाकी OnePlus देखते हैं अभी आगे leaks में क्या आता है या ऑफिशियल लॉन्च पे क्या आता है, क्योंकि ये जल्दी ही फ़ोन लॉन्च होने वाला है बजट रेंज में। और कैमरा की बात करें तो कैमरा इसमें कंफर्म्ड है कि ट्रिपल कैमरा सेटअप होने वाला है रियर में, लेकिन वो कौन से सेंसर होने वाले हैं, वन, OnePlus इसको सेम nord वाले सेंसर यूज़ करेगा या कुछ डिफरेंट सेटअप लेके आएगा, ये कंफर्म नहीं है। अगर फ्रंट कैमरा की बात करें तो वो 32 मेगापिक्सल का शूटर होगा एंड वही आपने पंच होल डिस्प्ले के साथ आएगा। और अगर बैटरी की बात करें तो बैटरी सेम इसमें अपने 4100 एम ए एच की जो सेम nord में आई है उसी, उसी रेंज की होने वाली है। अगर जो मिड रेंज में है उनके फ़ोन्स की तरफ देखें, सैमसंग के देखें या रेडमी के देखें, तो वो 6000 एंड 5000 एम एच की बैटरीज लेके बैठे हुए हैं, भारी भरकम पावर दे रखी है उन्होंने। तो क्या पता OnePlus इस सेगमेंट में कुछ बैटरी के साथ चेंज करे, पर जो रूमर्स हैं वो यही कहते हैं कि OnePlus इसको सेम बैटरी देगा, nord series की है जो फोर्टी वन हंड्रेड की, बाकी वो चार्जर भी थर्टी वॉट का वाप चार्जर सेम ही एज इट इज़ देगा। एंड अगर कुछ और कंफर्म leaks आते हैं तो हम डेफिनेटली उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो और अगर बात करें कुछ अदर थिंग्स की कि 3.5 point five M M jack and micro S D support होगा, तो ये डेफिनेटली कंफर्म्ड है कि OnePlus इस रेंज में कोई गलती नहीं करना चाहता है एंड वो इस चीज़ को आ, साथ में लेके चलेगा। तो देखते हैं आगे, क्योंकि ये चीज़ें अभी कंफर्म नहीं है, जो चीज़ें कंफर्म थी हमने वो आपको कंफर्म करके बताई हैं। बाकी एटलीस्ट अभी अभी थोड़ा इसको टाइम है लॉन्च होने में फ़ोन को, लेट्स सी देखते हैं और क्या आता है इस रेंज में OnePlus के nord की सीरीज़ में। तो बाकी आपको ये वीडियो कैसा लगा लाइक करें, शेयर करें एंड Subscribe करें और सपोर्ट करें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।